देखिए कि अगर हम देखें किसी भी ट्रांजैक्शन के अंदर कि प्रॉफिट कब हो रहा है और लॉस कब हो रहा है, तो अगर मान लीजिए I am a seller, एक बार अकेले खुद को आपने थोड़ा सा एनालाइज करना है, you are a seller, ये सोच के चलो I am a seller. उस केस के अंदर क्या हो रहा है कि जो भी हम सामान परचेज करते हैं that is CP, okay. अब उसके बाद में जब हम उसको सेल करते हैं that is SP. अगर हम लेस मनी के अंदर परचेजिंग कर रहे हैं और उसको मोर के अंदर सेल कर रहे हैं, इन that case हमें प्रॉफिट होगा, ठीक है। बट अगर मैं मोर मनी के अंदर उसको सेल कर रही हूँ बट उसको लेस में मैं सेल कर रही हूँ, मीन्स जो मेरी परचेजिंग है वो है ज्यादा की, बट उसी पर्टिकुलर को मैं सेल कर रही हूँ लेस में, तो क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, ओके। तो इसलिए यहाँ पे छोटा सा पॉइंट क्या है कि थोड़ा सा आपने एनालाइज करके चलना है रियल के साथ में, तो आपको सारे क्वेश्चंस इजीली समझ आ जाएंगे। तो एक बार टर्म्स देख लेते हैं, टर्म्स जो यहाँ पे यूज होंगे आपके पास में Profit and Loss के अंदर सबसे पहले क्या आ रहा है, कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस क्या हो गया आपके पास, CP. CP that means the price on which article is purchased और manufactured, okay. Selling price SP, that means the price at which article is sold, article is sold. अब है ओवरहेड चार्जेस। ओवरहेड चार्जेस क्या होते हैं कि अगर मान लो हम कोई भी प्रोडक्ट को परचेज करते हैं, उसके बाद में हम कह रहे हैं कि है ना उसके ऊपर हमारे कुछ ट्रैवलिंग चार्जेस लग गए, या फिर है ना उसके अंदर कुछ हमने रिपेयरिंग के लिए चार्जेस लग गए हमारे पास, या कुछ एक्स्ट्रा लगे चार्जेस हो गया, तो उस केस के अंदर हम क्या करते हैं कि जो सीपी है, ओवरऑल सीपी है, वो क्या हो जाएगा, सभी को ऐड कर देंगे। मीन्स कि जो सीपी है प्लस ओवरहेड चार्जेस। अगर आपके क्वेश्चन में गिवन है overhead charges, in that case you will add up. अगर आपके पास ओवरहेड चार्जेस गिवन नहीं है, then जो भी सीपी गिवन होगा आप उसको कंसिडर कर लीजिए, ओके। अब बात आती है कि जो प्रॉफिट और लॉस है, प्रॉफिट और लॉस है वो अभी जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि अगर SP is more than CP, in that case क्या होगा, प्रॉफिट। प्रॉफिट कैसे फाइंड आउट करते हैं, SP minus CP, ठीक है। प्रॉफिट परसेंटेज कैसे फाइंड आउट करते हैं, प्रॉफिट। अब एक बात देखो, जो प्रॉफिट है या फिर लॉस है, दोनों कैलकुलेट किस पे होते हैं, सीपी पे कैलकुलेट होते हैं, सीपी पे कैलकुलेट होते हैं। मीन्स what, जब हम परसेंटेज कैलकुलेट करते थे, याद करो, तो हम क्या करते थे, एक particular value divided by the second value into 100, ऐसे ही करते थे। तो जिससे हम डिवाइड करते हैं that means कि उसके कंपैरिजन में हम किसी भी वैल्यू का परसेंटेज वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं। तो जब हम बात करते हैं Profit and Loss की, तो Profit and Loss किससे कंपेयर करते हैं हम उस केस के अंदर, सीपी से। भाई सीपी से कुछ हमें एक्स्ट्रा मिल रहा है तो प्रॉफिट हो गया, सीपी से लेस मिल रहा है तो लॉस हो गया, तो सीपी से कंपेयर करते हैं। ओके, तो यहाँ पे ध्यान रखना आपने कि प्रॉफिट लॉस किस पे कैलकुलेट करेंगे, सीपी पे। ठीक है, अगर आपके पास में गिवन है कि नहीं एसपी पे कैलकुलेट करो, तो उस केस के अंदर यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हाँ जी मैम ने कहा था कि सीपी पे करना है तो सीपी पे ही करना है, बट अगर क्वेश्चन में कहीं पे एसपी गिवन है कि एसपी पे फाइंड आउट करो, इन that case आप एसपी पे फाइंड आउट करोगे, अदरवाइज सीपी पे। Okay, same way loss, loss कब होगा, जब CP is greater than SP, loss is equal to CP minus SP, loss percentage is equal to loss by CP into 100। अब कुछ फॉर्मूलाज हैं, वैसे तो फॉर्मूलाज की जरूरत पड़ती नहीं है, and I try my level best कि हाँ मिनिमम फॉर्मूलाज किए जाए, बट ये जो फॉर्मूला जनरेट हो रहे हैं ना वो फाइनली हो कैसे रहे, जैसे हम परसेंटेज करते होते थे क्या कि देखो अगर मेरे पास में फॉर्मूलाज पे बाद में जाएंगे, पहले देखो अगर मान लो मैं कहती हूँ कि मैंने 100 रुपए का कोई प्रोडक्ट है मेरे पास में, ठीक है, मैं कहती हूँ मेरे को 20% का प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट हो गया, तो मैंने क्या बताया था कि वैल्यू एड अप होके मिलेगी, एड अप होके मिलेगी मतलब कितना मिला 120%, तो डायरेक्ट वही तो हो रहा है 100 प्लस गेन, कुछ नया फॉर्मूला नहीं है यहाँ पे। एसपी कैसे फाइंड आउट करोगे आप, 100 प्लस गेन और प्रॉफिट। ओके, अब ये किस में है, परसेंटेज के अंदर आ गया, percentage means divided by 100 into CP, तो कोई नया फॉर्मूला नहीं है, ये वही है जो हमने परसेंटेज में किया है। सेम वे अगर लॉस हो गया that means कि मुझे कम अमाउंट मिलेगी, मींस माइनस होगा, माइनस होगा, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, डन। अगर हमें एसपी फाइंड आउट करना है तो इस तरह से हो गया। अब अगर कहते हैं कि नहीं सीपी फाइंड आउट करना है तो यही सेम है, ये वैल्यू क्या हो जाएगी, क्रॉस कर लो, क्या हो गया, CP is equal to SP into 100 divided by 100 plus gain, CP is equal to SP into 100 divided by 100 minus loss. Okay, new formula तो नहीं है। सेम वे अगर आपके पास किसी क्वेश्चन के अंदर इसी क्वेश्चन के अंदर गिवन है क्या, परसेंटेज गिवन है, प्रॉफिट परसेंटेज और लॉस परसेंटेज गिवन है। In that case you can find out the ratio between CP and SP. CP और एसपी की आप रेशियो फाइंड आउट कर सकते हो अगर आपके पास प्रॉफिट और लॉस गिवन है, क्योंकि डाटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन भी मिलेंगे एग्जाम के अंदर, तो हमें पता होना चाहिए कि हाँ किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं कहती हूँ एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट है और उस पर मुझे 20% का प्रॉफिट मिल रहा है, ठीक है, there is no CP given, there is no SP given. Question is what is the ratio between CP and SP? Can we calculate? हाँ जी, कैलकुलेट कर सकते हो। तो यहाँ पे ध्यान रखो, जब भी आपके पास में परसेंटेज के अंदर प्रॉफिट और लॉस गिवन है, in that case what does it mean? 20% is equal to 20 by 100, that means 1/5। जब हम परसेंटेज में वैल्यू करते थे तो मैंने आपको क्या बताया था कि बेटा ये एक्चुअल वैल्यू होती है, और यहाँ पे अभी मैंने क्या बताया किस पे कैलकुलेट करते हैं हम, सीपी पे, that means this is CP. इसको क्या कंसीडर करोगे, सीपी। जो यहाँ पे वैल्यू है, अगर ये प्रॉफिट है then this is profit, अगर यहाँ पे लॉस गिवन है this is loss. अभी यहाँ पे क्या है, profit, that means this is profit. तो एसपी क्या होगा, CP is equal to 5 unit, profit is 1 unit, that means SP is 6 unit. तो सीपी और एसपी का रेशियो क्या आ गया आपके पास, यस 5:6। अब यहाँ पे मान लीजिए एक प्रोडक्ट की वैल्यू गिवन है कि CP is equal to 5000, profit is equal to 20%, then what will be SP? CP is equal to 5%। सीधा देखो यहाँ पे CP is equal to let us say this is 5000, ठीक है, तो एसपी कितना होगा, पूरा 1000 मल्टीपल है 6000। कोई फॉर्मूला लगाना पड़ा हमें, किसी फॉर्मूले की जरूरत नहीं है। सेम वे अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है आपके पास में कि you have SP of let us say 1200, ठीक है, एसपी कितना आपके पास 1200 है, प्रॉफिट है 20%, फाइंड आउट the CP. हाँ जी, यस, मैं क्या कह रही हूँ, this is 1200, तो ये कितना आ जाएगा 1000।
कोई फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ा? कोई फॉर्मूला अप्लाई करने की जरूरत नहीं। अगर मुझे रेशियो पता है सीपी और एसपी की, in that case I can directly find out. Okay, तो ये जो रेशियो है ये काफी जगह पे हम यूज करेंगे, जब भी आपके पास में गिवन है तो आपको पता होना चाहिए कि कैसे हमने फाइंड आउट करी। ओके, अब हम देखते हैं छोटे छोटे क्वेश्चन से कि हाँ जो मैंने अभी आपको कंसेप्ट समझाया है वो कितना आप लोगों को समझ आया, कितना समझ आया। सबसे पहले देखो, अब फास्ट ट्रैक पे करूंगी मैं, फास्ट ट्रैक पे करेंगे हम। क्या है, person buys a toy for 50 and sell it 75 rupees. पहले तो बताओ प्रॉफिट होगा या लॉस होगा? प्रॉफिट होगा। 50 का परचेज करके उसने 75 के अंदर सेल किया, प्रॉफिट हो गया। कितने का प्रॉफिट हुआ? 25 रुपीज का। Very good. अब प्रॉफिट परसेंटेज कितनी है? हाँ बोलो। देखिए 50 का परचेज किया, 75 का सेल कर दिया, 25 रुपीज का प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट हम किस पे कैलकुलेट करते हैं? प्रॉफिट परसेंटेज सीपी पे। सीपी कितना है? 50, 25 by 50 into 100, 50%। सीधा कितना आ जाएगा आपके पास? 50%। 50%, this is 50। Okay clear? हाँ जी। अब आप लोगों ने जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स है सभी ने आंसर करना, इजी इजी करवा रहे। आज का जो क्लास है एक तरह से कंसेप्ट क्लियरिंग क्लास है, जो छोटे छोटे कंसेप्ट है वही हम क्लियर करेंगे, ठीक है ना। तो आप देखो कि कितने हमारे कंसेप्ट क्लियर है। अब यहाँ पे दूसरा देखो, a person buys a cycle at 450 rupees, 450 की परचेज करी है उसने, but because of certain urgency sale in 300 rupees. क्या होगा? लॉस होगा। कितना लॉस है? लॉस कितना? 150 की परचेज करी, 300 की सेल कर दी, that means 150 rupees का लॉस हो गया, 150 का लॉस हो गया। अब बात आ रहा है कि जो लॉस परसेंटेज, परसेंटेज किस पे कैलकुलेट करेंगे? सीपी पे। CP is 450, that means 1/3, that means 33 is to 1/3%।